अर्मेनिया और अजय बाइजान के बीच दशको पुराना सीमा विवाद रविवार को एक बर फिर भड़क उठा इन दोनों देशों के बीच किस कारण विवाद हुआ, कौन किस की मदद कर रहा ये सब आपको बताएंगे लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो जरूर करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें आर्मेनिया और आज़रबाजान के इस विवाद के केंदर में नगोर्नू कारबाग का पहाड़ी इलाका है जिसे आज़रबाजान अपना कहता है हाला कि 1994 में खत्म हुई लड़ाई के बाद से इस इलाके पर आर्मेनिया का कबजा है 1980 के दशक के अंच से 1990 के दशक तक चले युद्ध के दोरान 30,000 से अधिक लोगों को मार डाल दिया गया और 10,000,000 से अधिक लोग विस्थापित हुए थे आर्मेनिया और आज़रबाजान के बीच नागोर्नू कारबाग इलाके को लेकर भीश और जंग जारी है तविवार से शुरू हुई इस जड़प में 100 से अधिक लोग मारे गये थे और बताया जा रहा है कि ये हाल के दिनों में सबसे खूनी जंग में बदल गई है कौन देश किसके समर्थन में इस जंग के बीच एज़बाइजान के समर्थन में टर्की की ओर से भेजे गए सीरियाई आतंकी भी जंग में उतर गए है उधर टर्की की धमकी के बाद अब फ्रांस भी आर्मेनिया के साथ आ गया है अर्मेनिया और अजोबाईजान के बीच बरते तनाव को देखते हुए रूस ने लड़ाई को खत्म करने के लिए बातचीत आयोजित करने का ओफर दिया है रूस के विदेश मंतरी सरजी लैवरोब ने दोनों ही देशों की सरकारों को ये ओफर दिया उधर इस लड़ाई के खात्मे के लिए रूस के राश्चुपती व्लादमीर पुतिन ने फ्रांस के राश्चुपती इम्मैनुल मैर कॉर्ण से बात की है दोनों ने ताउने सीस्वायर का आहवाहन किया है आर्मेनिया का S-300 मिसायल सिस्टम नागोर नो कारबाक में उड़ाया रूस का आर्मेनिया के साथ सैन गठ जोड है लेकर उसका आज़रबाईजान के साथ भी करेबी सम्बंध है बुदवार को आज़रबाईजान के राश्रपती ने प्रण किया कि आर्मेनिया सुरक्षा बलो के इलाके को छोडने तक ये हलडाई जारी रहेगी उन्होंने कहा कि हमारी एक मातर ये शर्थ है कि आर्मेनिया के सुरक्षावल पूरी तरह से और बिना शर्थ हमारे इलाके को छोड़ दें वहीं आज़बायजान के सेना ने बुद्वार को एलान किया है कि उसने आर्मेनिया का एक S-300 मिसाइल सिस्टम नागोर्नु कारबात में उड़ा दिया उसने ये भी दावा किया कि आर्मेनिया की सेना तोंशिन गाओ के पास के इलाके से भाग खड़ी हुई है उधर आर्मेनिया ने दावा किया है कि आज़बायजान आम नागरिकों पर बम बरसा रहा है आज़बायजान सेना ने 3000 से अधिक स्यानिकों को खो दिया है टर्की की धमकी पर फ्रांस ने दिया करारा जवाब अर्मेनिया आजरबाईजान की जंग से नाटो के दो सहीयोगी देशो फ्रांस और टर्की में विवाद गहरा हो गया है फ्रांस में आमेनियन मूल के बड़ी संख्या में लोग रहते हैं टर्की इस युद में खुलकर एजरबाईजान का नाकिवल हर तरह से समर्थन कर रहा है बलके धमकी भी दे रहा है बुदवार को टर्की के विदेश मंत्री मेवलूट शेवशोलू ने आरोप लगाया कि फ्रांस आमेनिया के एजरबाईजान में कबजे को अपना समर्थन दे रहा है इस आलोशना पर फ्रांस के राष्ट पती ने टर्की को करादा जवाब दिया उन्होंने कहा कि टर्की युद जैसी धमकी दे रहा है मैकरान ने कहा कि फ्रांस इसे सुईकार नहीं करेगा वहीं सेक्तराष्ट के महासचेफ अंटोनियो गोतरेस ने अर्मेनिया और अजबाईजान से लड़ाई जल रोकने की अपील की है और कहा है कि मौझूद अहालातों से वो काफी चिंतित हैं अमेरिकन प्रेजिडेंट डॉनल्ड ट्रम्प ने हिंसा को रोकने के लिए अपील की फ्रांस ने भी दोनु देशों से तुरंट लड़ाई बन कर बाचीत का रास्ता तलाशने की अपील की थी फ्रांस में बड़ी संख्या में आर्मेनिया के लोग रहते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक, शेयर और सबस्क्राइब जरूर करें अगर कोई फीडबैक हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें